हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग हिंदी का छोटा सा टेस्ट देखेंगे। इसमें टोटल क्वेश्चंस होंगे आपके 10 और आप लोग देखिए 10 में से आपके कितने स्कोर हो रहे हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग इस टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? प्रत्यय के आधार पर या संज्ञा के आधार पर या क्रिया के आधार पर या सर्वनाम के आधार पर। तो किसके आधार पर होता है लिंग का निर्धारण? आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए लिंग का जो निर्धारण होता है वो होता है आपके क्रिया के द्वारा, ठीक है ना, क्रिया के आधार पर बोल सकते हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, कारक के कितने भेद होते हैं? सात, आठ, नौ, दस। फटाफट बताइए कारक के कितने भेद होते हैं। तो देखिए कारक के जो भेद होते हैं वो होते हैं आपके आठ। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, ये संधि विच्छेद से है, रीत्यनुसार का सही संधि विच्छेद है। रीत्यनुसार का सही संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। तो देखिए रीत्यनुसार का जो सही संधि विच्छेद होगा वो होगा रीति धन अनुसार, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, तल्लीन शब्द में कौन सी संधि है? व्यंजन, गुण, वृद्धि, यण। फटाफट बताइए तल्लीन शब्द में कौन सी संधि है? तो देखिए तल्लीन शब्द में जो आपकी संधि है वो है आपकी व्यंजन संधि। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये चिन्ह से जरूर एक क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। पूर्ण विराम का चिन्ह आपको इसमें से बताना है, ये है या यह है, ये है, ये है। तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, इससे तो आप लोग परिचित ही होंगे। तो फटाफट बताइए, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, तो पूर्ण विराम का चिन्ह ये आपका हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे फिर देख सकते हैं, चिन्ह से ही क्वेश्चन पूछ लिया गया है। समता मूलक के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला चिन्ह है। समता मूलक के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला चिन्ह कौन सा है आपको बताना है। समता मूलक के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला जो चिन्ह है वो आपका ये है, जिसे हम इक्वल बोलते हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन ये है, जब वाक्य में कब, क्या, क्यों शब्दों का प्रयोग होता है तो वहां चिन्ह होता है, किसका होता है आपको बताना है। कब, क्यों, क्यों शब्दों का प्रयोग जब होता है तो वहां पे कौन सा चिन्ह का प्रयोग होता है? तो वहां पे जो चिन्ह का प्रयोग होता है वो होता है प्रश्नवाचक चिन्ह का। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, बहुव्रीहि समास का उदाहरण नहीं है। इसमें से आपको बताना है बहुव्रीहि समास का कौन सा उदाहरण नहीं है।
तो देखिए इसमें से बारह शिंगा आपका बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, दीर्घ बहु भी है और कुष्मा युद्ध भी है, तो पंसेरी आपका नहीं होगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, रघुपति शब्द किस समास का उदाहरण है? रघुपति शब्द किस समास का उदाहरण है आपको बताना है। रघुपति शब्द जो है वो बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। स्त्री पुरुष में प्रयुक्त समास है, समास से ही लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, स्त्री पुरुष में प्रयुक्त समास है। तो देखिए अगर ये बीच में आयोजक का चिन्ह लगा हो तो उसमें देखिए द्वंद्व समास होता है, ठीक है ना। इसमें जो है एक दूसरे से संबंध होता है, जैसे भाई बहन हो गया, माता पिता हो गया, ठीक है ना, नाना नानी हो गया, ठीक है ना। तो इस तरह के क्वेश्चंस में द्वंद्व समास होता है, ठीक है ना। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का। जहां भी आपको आयोजक का चिन्ह दिखे वहां पे आपको द्वंद्व समास में टिक कर देना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, कलिंदी का पर्यायवाची क्या है? कलिंदी का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है क्या है। तो कलिंदी का पर्यायवाची शब्द आपका सरस्वती नहीं होगा, ना कि गंगा होगा, ना कि लक्ष्मी होगा, होगा आपका कलिंदी का पर्यायवाची यमुना। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे हिंदी के top ten questions. I hope कि आप लोगों को स्कोर अच्छा खासा गया होगा। तो आप लोग अपना स्कोर नाम जरूर कमेंट बॉक्स में बताया करें और ऐसे ही डेली टेस्ट आप लोग दिया करें, आपका हौसला बढ़ता है। अगर आपके अच्छे क्वेश्चन सही होते हैं तो आपका पढ़ने में अच्छा खासा मन भी लगने लगता है। तो और भी प्रैक्टिस सेट की वीडियोस जैसे आपको देखनी है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अगर उनकी पीडीएफ्स वगैरह चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको एक साथ पीडीएफ्स मिल जाएगी। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आप लोग वहाँ से ज्वाइन होकर एक साथ पीडीएफ्स डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके मन में कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब ले थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपको चैनल के माध्यम से निश्चित मदद मिलेगी। जो भी यूपी बीएड की अपडेट आएगी वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले देखने को मिलेगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को शेयर करना, लाइक करना ना भूलें।